जय जगन्नाथ दोस्तों, ये Chiinmayya Kumar Dash आप लोगों को स्वागत कर रहा है इस चैनल में। जय जगन्नाथ दोस्तों, आज हम बात करेंगे हम अपने आ, मस्तक के बालों में जो chemical यूज, chemical युक्त शैम्पू यूज कर रहे हैं, तो उनके प्रभाव से जो हमारे बाल सफ़ेद हो जाता है, तो उससे हम कैसे बचें। तो पहले क्या कीजिए, Shampoo लगाने के तीस मिनट पहले अपने मस्तक के बालों में ताज़ा दही घिसिए। ताज़ा दही, अगर दही नहीं मिलता है तो क्या करें, कच्चा दूध में नींबू निचोड़ ले, तो वो क्या होगा, यो खीर और ये दूध दूध नहीं रहेगा। निचोड़ने के बाद तुरंत उसे लगाना है मस्तक में, ठीक है। पंद्रह बीस मिनट इसको ऐसे छोड़ देना है। उसके बाद साफ कर देना है, साफ पानी में मस्तक को, बालों को धो देना है। और धोने के बाद आ, क्या करना है, शैम्पू यूज़ करना है। और शैम्पू लगा के दो तीन मिनट रखना है मस्तक में, फिर पानी मार के उसके उसको रखना है पाँच मिनट। और उसको धो देने के बाद सूखा हुआ तौलिया में उसको अपने बाल को पोंछना है। भीगा हुआ तौलिया में नहीं, सूखा हुआ तौलिया में बालों को पोंछना है। और तुरंत बाद उसमें शुद्ध नारियल तेल या आंवला तेल लगाना है। तुरंत बाद बालों को सूखने के लिए नहीं छोड़ेंगे। बाल सूखने के बाद मैं तेल लगाऊंगा नहीं, तो बाल इसी तरह से ज़्यादा ख़राब हो जाता है। तो अगर ये फार्मूला अप्लाई करें तो निश्चय अपना आपके बाल सफ़ेद नहीं होंगे। और एक काम आप कर सकते हैं, जो आपने कच्चा दूध में नींबू निचोड़ा उसमें महू भी मिला सकते हैं। तुरंत वही महू मिलाकर भी मालिश कर सकते हैं बालों में, ठीक है। जय जगन्नाथ दोस्तों, ये, ये इन्फॉर्मेशन अपने पास ही नहीं रखना, अपने दोस्तों को भी ये इन्फॉर्मेशन ज़रूर शेयर करना। जय जगन्नाथ।